Hello everyone, welcome to Trending Economics. तो आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं Trading Account kya hota hai। पिछली वीडियो में हमने बात की थी डीमैट अकाउंट के बारे में, ठीक है। तो देखिए, ट्रेडिंग खाता या Trading Account एक अकाउंट है जिसके माध्यम से शेयरों की खरीद और बिक्री की जाती है, ठीक है। पिछले वीडियो में हमने देखा था कि डीमैट अकाउंट में जब शेयर खरीदते हैं तो डीमैट अकाउंट में हमारे शो करने लगते हैं, जैसे बेचते हैं तो डीमैट अकाउंट से गायब हो जाते हैं। लेकिन उस खरीदने और बेचने के लिए, शेयर्स को खरीदने बेच-, बेचने के लिए हमारे पास Trading Account होना चाहिए, जिसके जरिए हम शेयर्स को खरीदते हैं और बेचते हैं। इस अकाउंट के माध्यम से खरीदे गए शेयरों को किसी के डीमैट अकाउंट में जमा किया जा सकता है, ठीक है। इस अकाउंट के माध्यम से खरीदे गए शेयरों को किसी के डीमैट अकाउंट में जमा किया जा सकता है। हाँ, जैसे हमने शेयर खरीदा वो हमारे डीमैट अकाउंट में आ जाएंगे, जैसे हमने शेयर बेचा डीमैट अकाउंट से चले जाएंगे। एक बात और ध्यान देने वाली यह है कि यह निवेशकों के बैंक और डीमैट अकाउंट के बीच एक इंटरफेस के रूप में कार्य करता है, ठीक है। मान लीजिए आपका ये अकाउंट है बैंक अकाउंट, ठीक है, ये बी लिख दिया बैंक अकाउंट, ये आपका Trading Account है जिस पे हम बात कर रहे हैं, और ये हमारा डीमैट अकाउंट है जिसके वीडियो, जिस पे हमने बात पिछली वीडियो में की थी। अब बैंक Trading Account में आपके पास पैसे नहीं, आप शेयर खरीदना चाहते हैं तो बैंक अकाउंट से Trading Account में आप पैसे पहले लाएंगे, ठीक है। उसके बाद Trading Account से क्या करेंगे, शेयर खरीदेंगे किसी दूसरी कंपनी के, ठीक है। कंपनी के शेयर खरीदा और उस कंपनी के शेयर आपके डीमैट अकाउंट में आ जाएंगे, ठीक है। I hope आप समझ गए होंगे। जैसे बेचेंगे तो यहां से शेयर फिर से चले जाएंगे, कोई दूसरा खरीद लेगा, ठीक है, कोई दूसरा कस्टमर खरीद लेगा, ठीक है। यही होता है Trading Account. तो वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा।